हेलो गाइस कैसे आप सब तो मेरे पास बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी बार बार लोगों की की मालीबू की प्रॉपर्टी दिखाईए मालीबू की प्रॉपर्टी दिखाईए तो एक प्रॉपर्टी जो बहुत ही ज़्यादा खास है आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ वो मालीबू टाउन में है प्राइम लोकेशन पे है फोर भी एच के ये प्रॉपर्टी है विड टेरेस भी एविलेबल है और फिर्स फ्लोर भी एविलेबल है इसका तो चलिए आपको आज की प्रॉपर्टी मैं दिखाता हूँ और आगे बढ़ने से पहले प्लीज कहना चाहूंगा जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और जो भी आपकी क्वेरीज हो तक मेरे साथ बने रहीएगा तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं फ्रंट प्रोफाइल है बिल्डिंग की और चलिए आपको अब एंटर करवाते हैं एंटर करने से पहले यह दिखाना चाहूंगा यहां पर यह कैमरा सिस्टम लगा हुआ है यहां पर सिक्यॉरिटी सिस्टम यह यहां पर जो है आपका लोहे का गेट है और SS के हैंडल्स बहुत अच्छी और यह हमारा पारकिंग एरिया है स्टेल्ट पार्किंग और यह उपर कबलाइट्स लगी हुई है यहां पर चलिए आपको पारकिंग एरिया दिखा देता हूं अब मैं यह सामने मीटर लगे हुए है काफी बड़ी पार्किंग है यहां पर यह एक चीज और इसकी जो है मैं प्रॉपर्टी की खासियत दिखाता हूँ आपको यह देखिए पीछे आपको देख रहा होगा यहां पे यह दोनों साइड से ओपन है और पीछे यहां पे जो है ग्रीन बेल्ट है यह देखिए यह जो है यहां पर यह एंटरेंट्स पर जो गेट लगा हुआ है SS का गेट लगा हुआ है वुडेन फिनिश आइसमें प्लाई लगाई हुई है यह जो है हमारा लिफ्ट लॉबी एरिया है जॉनसन की लिफ्ट मिल जाती है आपको यहां पे तो चलिए अब हमारा जो है मैं आपको 4th floor with terrace दिखा देता हूँ चलके और इस building में जो है हमारे पास 1st floor का option भी available है So this is our entrance और enter करते ही पहली चीज़ जो दिखाता हूँ यह door देखिए है handle कितना खूबसूरत लग रहा है और यह glass का यहाँ पर फिनिश भी है यहाँ पर beautiful door गोद्रेज का lock लगा हुआ है यह design देखिए अच्छा लग रहा है यहाँ पर यह और यह यहाँ पर जो है security system जो मैंने gate पर दिखाया था आपको यह उपर देखिए यह जो यहाँ पर इन्ने false ceiling बना रखिया है कितना अच्छा design है इसमें और तो हम यहाँ से अब शुरुआत करते हैं एंटर करते ही जो पहली चीज हमें देखिए मंदिर है वो और इसमें जो है नीचे storage space भी दी हुई है काफी सुनर मंदिर है यह नीचे storage space दिखा देता हूँ मैं आपको यह देखिए और पहली चीज से शुरुआत करते हैं जो हमारा है drawing room और एक चीज मैं रुकिया आपको दिखाता हूँ यह देखिए उपर जो है यह यहाँ पर yellow और blue का जो इनने combination किया LED light के लिए बहतरीन लग रहा है और इस side पर आपको AC की fitting मिल जाती है और नीचे की flooring एक second रुकिया इनने cover कर रखिया ताकि गंदी नाओ मैं खोल के एक बार आपको दिखा देता हूँ यह देखिए Italian marble है imported Italian marble है high quality का अच्छा लग रहा है यह बहुत इसको वापस pack कर देता हूँ है चलिए आपको अब जो है मैं पीछे वाली balcony दिखा देता हूँ यह हमारी पीछे वाली balcony है और इसमें जो है मैं आपको दिखाता हूँ इस साइड पर utility area मिल जाता है और एक बार आप greenery देखिए यहां पे मालीबू टाउन में बहुत जादा prime location है यह गुड़काओं की और यहां की property जादातर अच्छी वनी हुई है नीचे भी greenery देखिए तो चलिए आपको अब जो है मैं kitchen की तरफ लेके जलता हूँ यह देखिए एक बार दिखाता हूँ मैं आपको यह जो है यहां पर partition बनाया हुआ है बहुत अच्छा लग रहा है यहां पर और आप देख सकते कितनी जादा बड़ी kitchen है यहां पर यह आपको मैं एक बार पास से marble दिखाता हूँ यह जो यहां पर use किया हुआ है यह यहां पर जो है fridge के लिए space दी वी है आपको मैं storage spaces दिखा देता हूँ जितनी भी हमारी kitchen में होंगी और यहां पर आपको जो है glen की chimney मिल जाती है space की तो इस kitchen में दूर दूर तक कोई कमी नहीं है आपको कभी ऐसा feel नहीं होगा कि यहां पर space की कमी है यहां पर जो है appliances के लिए यहां पर point और जगा दी वी है नीचे की storage space और दिखा देता हूँ आपको मैं यहां पर जो है channel लगा हुआ है और soon यहां पर लग जाएगा जो हमारा मसाले वाला जो space होता है बहुत जादा बड़ी kitchen है यह यह देखिए यहां पर जो आपको two bolt sink मिल जाती है और यह देखिए एक second आपको दिखातों कैफ की जो है यहां पर double bolt sink है और jaguar की fitting है tap में और यहां पर geezer का point दिया हुआ है जो उपर रखा हुआ है यहां पर आपको exhaust भी मिल जाता है और नीचे मैं आपको दिखा देता हूँ यहां पर dust fin के लिए भी लगाया हुआ है उपर fan लगाया हुआ है यहां पर दो fan है kitchen में और यह जो है यहां पर यह balcony यहां पर छोटी सी balcony दी हुई है आप utility area की तरह यहां पर use कर सकते हैं इस balcony को चलिए अब आपको मैं first bedroom से शुरू करता हूँ दिखाना यह यहां पर जो हमारा टीवी पैनल लगा मिलता है और यह wardrobe और space बनाई हुई है यहां पर यहां पर भी मैं जो है ड्रॉर्स आपको खोल के दिखा देता हूँ storage space के जो है यह हमारी wardrobe है इसमें रूम में यह उपर भी यहां पर space दी हुई है यहां पर देखिये ventilation के लिए window दी हुई है shaft की window है यहां से lock हो रखा है अभी जो है gate मैं आपको भाहर से दिखा देता हूँ इसका dining area से भी connected है यह washroom यह shower area हो गया और इस side का जो है यह room से भी access है यहां का और यह दिखाता हूँ आपको मैं कितना अच्छा design बनाया हुआ है यहां पर shower area में यहां पर jaguar की fitting मिल जाती है आपको और यह देख सकते हैं यहां पर भी jaguar है कि यहां पर जो है आपको record का geezer मिल जाता है तो चलिए अब आपको second bedroom की तरफ लेके चलते हैं beautiful fall ceiling हो गए है एक दिखाता हूँ यहां पर यह जो दो color contrast कर रखे हैं यहां पर बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं यहां पर यह और यहां पर आपको AC की fitting मिल जाती है और यह आपको wardrobe दिखा दिता हूँ हमें इस side पर एक second यहां हमारी wardrobe रहीगी यहां पर drawers आपको दिखा देता हूँ यह नीचे shoe rack है और यह दो drawers उपर मिल जाते हैं आपको चलिए एक काम करते हैं आपको मैं अब front वाली balcony दिखा देता हूँ यहां की एक second रुपी है यह यह जो है हमारी front balcony है और एक चीज दिखाता हूँ आपको यह देखिए उपर जो है ceiling में आपको wooden finish मिल जाती है यहां पर and just have a look at the view from the top floor और आपको अब जो है मैं एक और चीज दिखा देता हूँ इस side पर आपको tap मिल जाती है पीछे वाली balcony में भी आपको tap मिल जाती है kitchen के साथ भी tap मिल जाती है तो सारी जगा tap लगी हुई है इसका आप मैं washroom दिखा देता हूँ बहुत सुन्दर washroom बनाया हुआ है यहां पर एक second यह मैं आपको दिखाता हूँ पास से यह देखिए यह blue color जो है बहुत जादा एकदम unique चीज़ है जो है यह white के बीच में भी आप देखिए यहां पर blue color दिख रहा है आपको सेम यहां पर jaguar की fitting मिल जाती है आपको और नीचे जो है storage space मिल जाती है इसके wash basin के नीचे यह यहां पर जो है glass partition मिल जाता है shower area के लिए आपको और shower area के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ नीचे जो है flooring भी यहां पर blueish color की है टाइल चोई उसकी है record का same वही गीजर है और यहां पर आपको wardrobe मिल जाती है और खोल के दिखा देता हूँ एक बार मैं आपको यह देखिए बड़ी बड़ी wardrobe है पूरे घर में जो है यह drawer भी खुल के दिखा देता हूँ एक सेकंड रुके यह लेजिए यह नीचे शूर आपका जाता है आपके एक वाटरोब इस साइड पर हो जाती है हमारी तो चलिए आप आपको जो है मैं third bedroom दिखाता हूँ यह जो है master bedroom है and just have a look at it beautiful fall ceiling over here और मैं आपको जो है इसकी flooring भी दिखा देता हूँ tiles लगाई हुई है यहाँ पे और wooden finish मिल जाती है इसमें आपको और यह देखिए bed का जो सिराना होता है यह कितना अच्छा design बना रखा है उसके लिए यहाँ पे और अब इस side पे मैं आपको wardrobe दिखा देता हूँ इसकी same wardrobe है जैसी मैंने आपको बाकी rooms में दिखा ही है फिर भी मैं एक बार drawers खोल के आपको storage space दिखा देता हूँ और यहाँ पे जो है यह वाली जो है वो ही same balcony है front side वाली balcony जो मैंने दिखाई थी तो चलिए अब आपको जो है मैं washroom की तरफ ले चलता हूँ beautiful washroom ओवे है यह यहाँ पे आपको जो है यह एक चीज दिखाता हूँ पास से यह देखिए beautiful tiles on the wall और यहाँ पे भी यह देखिए white का लगा marvel use किया हूआ है यहाँ पे बहुत सुन्दर लग रहा है यहाँ पे यह और jaguar की fitting मिल जाती है same आपको यहाँ पे नीचे स्टोरेज स्पेस मिल जाती है और सेम रेकॉर्ड का गीजर है यहाँ पे भी वास्रूं में तो मैंने जो है आपको तीन बेडरूम दिखा दिया फोर्फ बेडरूम सामने है वह वहां पे राइट कॉर्णर पर यह देख सकते है और यहाँ पे जो है यह जितना भी है यहाँ पे पैक हो रखा है ताकि गंदगी ना ओ तो मैंने जो है आपको पूरा हाउस टोर करा दिया है और अब जो है एक सेकेंड आपको उपर की तरफ लेके जलता हूँ हमारी टेरेस की तरफ SS की जो है यहां पर रेलिंग यूज की हुई है टेरेस में यह देखिए और लिफ्ट आती है आपकी टॉफ फ्लोर तक so this will be our terrace यह जो है यहां पर आपको दिख रहा होगा यह पार्टिशन का रखा है इसका जो है एकसिस बाकी फ्लोर को मिल जाता है और यह जो आपको बड़ी जो बड़ा जो एरिया दिख रहा है इसमें टेरेस का यह एरिया जो है फॉर्थ फ्लोर के साथ मिल जाता अपको purely beautiful terrace वह है यहां पर यह देख सकते हैं benches बना रखी है seating के लिए यहां पर भी यहां पर भी और यहां पर भी को ऑघ्तु है इस साइड़ पर आपका यह बहार護 भी बोल सकते हैं और जैसे भी आप यूज़ करना चाहें यह देखिए नीचे स्टोरेज स्पेस भी दिवी है और वो सामने जो है महां पर सिंख दिवी है वो मैं दिखा देता हूं यह यहां पर जो है आपके बरतन वगेरा वाश करने के लिए तो थैंक यू गाइस फो वाचिंग दिस वीडियो यह थी हमारी आज की प्रॉपर्टी और मैं वीडियो यहीं पर खतम करता हूं प्लीज गाइस फिर से रिक्वेस्ट करता हूं मेरी वीडियो को प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजेगा क्योंकि हम बहुत जादा मेहनत करके आपके लिए प्रॉपर्टीज लेके आते हैं यह और ऐसे ही लाते भी रहेंगे तो आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो मैं नीचे नंबर मेंशन कर रहा हूं महाँ पे आप जो है कॉल कर सकते हैं तक दो जो एंबर के आते हैं आपके हैं